हाल ही में यूनियन एन्वार्मेंट मिनिस्टर गुपेंदर यादव जी ने एक रिपोर्ट प्रजेंट की जिसमें उन्होंने बताया कि भारत में लैपर्ड की संख्या में 8% इंक्रिमेंट देखने को मिला है 2018 में भारत में लैपर्ड की संख्या लगबग 12,800 थी जो अब बढ़कर 13,852 के करीब जा चुकी है याद रखना भारत में सबसे ज़्यादा लैपर्ड मद्यप्रदेश में पाए जाते हैं उसके बाद करना टक और उसके बाद महारस्टर आपने एक नाम सुना होगा बलैक पैंथर तो बलैक पैंथर एक्चुल में क्या होता है तो एक प्रोसेस होती है melanism, melanism एक process होती है जिसमें leopard के skin का color black हो जाता है including their dots तो उस process में जो leopard बनता है हम उसे कहते है black panther मतलब जो melanistic leopard होता है उसी को black panther कहा जाता है और panther या leopards mainly सब सारा region में पाई जाते हैं और उसके साथ साथ western, central, asia में भी पाई जाते हैं Thank you